हेलो दोस्तों, गुड मॉर्निंग, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का mjt education में। दोस्तों आज है 27 अक्टूबर और आज की वीडियो में हम लोग बात करेंगे 27 अक्टूबर 2023 के मोस्ट इंपॉर्टेंट करंट अफेयर के क्वेश्चंस के बारे में। पूरी वीडियो आपको ध्यान से देखनी है, पूरी वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव अगर लगेगी तो इसे लाइक और शेयर भी करना है अपने साथियों के साथ। चैनल पर अगर नए आए हो चैनल को सब्सक्राइब कर लो ऐसे ही करंट अफेयर डेली सुबह में मॉर्निंग में चार बजे पाने के लिए। तो शुरू करते हैं हम लोग, सबसे पहले रिवीजन करते हैं हम लोग एक दिन पहले का, उसके बाद आज की तरफ बढ़ते हैं। तो कल का क्विकली रिवीजन कर लीजिए लीजिए। श्रीलंका ने भारत के अलावा अन्य छह और देशों का वीजा मुफ्त कर दिया है, यानी कि वीजा फ्री एक्सेस वहां पर है। विश्व पोलियो दिवस ये 24 अक्टूबर को मनाया गया। और अभी हाल ही में भारतीय अमेरिकी, दो भारतीय अमेरिकी वैज्ञानिकों को दोस्तों संयुक्त राज्य अमेरिका में जो बड़ा सबसे बड़ा सा, साइंस का पुरस्कार होता है ना, वैज्ञानिक पुरस्कार होता है ना, वो दिया गया है। इन दोनों के नाम अशोक गाडगिल और सुब्रा सुरेश हैं। इसके अलावा अभी हाल ही में मिली जानकारी के अनुसार 2021 में धनी ओईसीडी में नागरिकता चाहने वालों की सूची में भारत शीर्ष पर रहा है। कोटक महिंद्रा बैंक के नए एमडी और सीईओ बन गए हैं, ये हैं अशोक वासवानी। और पेप्सिको इंडिया ने अभी लेज का ब्रांड एम्बेसडर बनाया है महेंद्र सिंह धोनी को। आईक्यू एयर की रिपोर्ट के अनुसार हवा की गुणवत्ता खराब होने के कारण सबसे प्रदूषित प्रमुख वैश्विक शहरों में मुंबई दूसरे स्थान पर है और इसके अलावा बीजिंग जो है ये टॉप पर है, सबसे प्रदूषित शहर है। जियोकेमिकल परसेप्टिव लेटर्स नाम की एक पत्रिका ने चांद की उम्र बताई है, सवा चार बिलियन वर्ष पुराना चांद है। इसके अलावा निर्वाचन आयोग के द्वारा अभी राजकुमार राव को अपना नेशनल आइकॉन चुना गया है। पहले अश्वेत एक्शन हीरो के रूप में जाने जाने वाले एक बहुत ही मशहूर हॉलीवुड के अभिनेता रिचर्ड राउंड्री का अभी निधन हो गया है। ये टॉप टेन करंट अफेयर के क्वेश्चंस थे जिनका आपने किया क्विकली रिवीजन, वो भी सिर्फ एक मिनट में। कल इन सभी क्वेश्चंस को हम लोगों ने डिटेल में पढ़ा था, आज हम लोगों ने रिवीजन कर लिया है। अब हम लोग बढ़ेंगे आगे की तरफ, लेकिन अगर आप कल वाली डिटेल पीडीएफ चाहते हो डाउनलोड करना तो आपको mjt ऐप का रुख करना होगा। mjt ऐप पर बिल्कुल फ्री में आपको फ्री पीडीएफ सेक्शन में जाकर के पीडीएफ डाउनलोड कर लेनी है डेली की डेली, और क्विज भी जाकर के लगाना है। ये सब चीजें फ्री हैं, ठीक है। आप हमारे पेड कंटेंट भी यहाँ से ले सकते हो। शुरू करते हैं आज का करंट अफेयर। पहला क्वेश्चन आपके सामने है, अक्टूबर 2023 में केंद्र सरकार ने किस राज्य में जमरानी बांध परियोजना को मंजूरी दी है? जमरानी बांध परियोजना, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आपसे पूछा जा सकता है। ये दोस्तों कहाँ की है? उत्तराखंड की। एक्चुअली में उत्तराखंड में ये बनाई जा रही जमरानी जमरानी बांध परियोजना, लेकिन इससे लाभ उत्तराखंड और उत्तर प्रदेश दोनों को मिलेगा। आप जानते हो बहुत सारी नदियां हैं जो उत्तराखंड से शुरू होती हैं और उत्तर प्रदेश में भी बहती हुई आती हैं। आप गंगा यमुना का भी एग्जाम्पल ले सकते हो, ठीक है। ऐसी बहुत सारी और भी नदियां हैं।
तो ऐसे ही यहाँ पर केंद्र सरकार ने जमरानी बांध परियोजना नाम के एक परियोजना को, एक प्रोजेक्ट को ये मंजूरी दे दी है और इससे उत्तर प्रदेश और उत्तराखंड दोनों को लाभ होने वाला है। क्या कुछ डिटेल है इसको हम लोग जानेंगे। जैसे ये जो है प्रधानमंत्री कृषि सिंचाई योजना के कार्यक्रम का ही हिस्सा होगा, जो केंद्र सरकार की योजना है उसी की, उसी का ही हिस्सा होगा, यानी केंद्र सरकार का इसमें अहम योगदान रहने वाला है। कितना अहम रहने वाला है देखो, इसमें परियोजना में टोटल खर्च आने वाला है पच्चीस सौ चौरासी करोड़। इस 2500 करोड़ में से पंद्रह सौ, साढ़े पंद्रह सौ करोड़ के आसपास में केंद्र सरकार दे रही है। लगभग 900 या कहें कि 1000 करोड़ के आसपास में ये उत्तराखंड सरकार जो है ये वहन करेगी इसका हिस्सा। इस परियोजना में सत्तावन हजार पैंसठ हेक्टेयर भूमि जो है सिंचाई के दायरे में लाई जाएगी। इन सत्तावन हजार पैंसठ हेक्टेयर में नौ हजार पाँच चार सौ अट्ठावन हेक्टेयर जमीन उत्तराखंड की है और सैंतालीस हजार छह सौ सात जो है हेक्टेयर जमीन उत्तर प्रदेश की होने वाली है। उत्तराखंड में ये मंजूरी मिली है। क्लियर है, समझ में आ गया आपको? तो इससे, इससे देखो ये हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट लगते हैं ना, तो उससे दो फायदा होता है। एक तो बिजली भी उत्पन्न की जाती है, तो 14 मेगावाट तक की क्षमता वाला ये हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट होगा, यानी 14 मेगावाट तक इसमें बिजली जनरेट की जाएगी। साथ ही साथ में सिंचाई का तो आप महत्व देख ही रहे हो, सिंचाई के लिए काम आने ही वाला है। तो ये सभी फायदा होने वाले हैं उत्तराखंड से। उत्तराखंड आया है तो उत्तराखंड आप यहाँ पर देखिए मैप में उत्तराखंड के बारे में, उत्तराखंड यहाँ पर है दोस्तों। उत्तराखंड एक समय था जब उत्तर प्रदेश का हिस्सा हुआ करता था। ये अलग हुआ कब? 9 नवंबर को, 9 नवंबर सन 2000 को, सन 2000 को ये उत्तर प्रदेश से अलग हुआ। 13 जिले लेकर के, 13 जिले लेकर के ये अलग हुआ था और आज भी यहाँ पर 13 ही जिले यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे। तो 9 नवंबर सन 2000 को ये कौन सा राज्य बना था? ये बना था 27वां राज्य, भारत का 27वां राज्य के रूप में अलग हुआ था। तब इसका नाम था उत्तरांचल, उत्तरांचल है ना, और बाद में इसका नाम 2007 में पड़ा उत्तराखंड, उत्तराखंड। ये बात याद रखना इंपॉर्टेंट है, पूछा जा सकता है। पुष्कर सिंह धामी यहाँ के बीजेपी पार्टी से सीएम हैं। गवर्नर दोस्तों हैं यहाँ के लेफ्टिनेंट जनरल गुरमीत सिंह जी, इनका नाम आप याद रखेंगे क्योंकि अभी नई नियुक्ति हुई है। इसके अलावा यहाँ पर भीमताल, नैनीताल, सप्तऋषि कुंड और इसके बाद माता ताल, राकस ताल, सात ताल, ये सभी ताल नाम की जो झीलें हैं वो यहाँ पर मिलती हैं maximum. Jim Corbett national park ये 1936 में बना था और ये भारत का फर्स्ट नेशनल पार्क है। पहले इसका नाम हेली नेशनल पार्क हुआ करता था, हेली से नाम बदल करके हुआ जिम कार्बेट और जिम कार्बेट से नाम बदल करके अब रामगंगा हो गया है। तो रामगंगा नेशनल पार्क आज के टाइम पर इसका नाम है। ऐसा इसलिए नाम रखा गया है क्योंकि रामगंगा नदी के किनारे ये नेशनल पार्क है, ठीक है ना। पूछा जा सकता है आपसे, ये भारत का चूंकि पहला नेशनल पार्क है इसलिए इंपॉर्टेंट है ये। राजाजी नेशनल पार्क भी यहाँ पर है, नंदा देवी है, गंगोत्री है।
इसके अलावा दर्रों में अगर बात करें तो माना नीति लिपुलेख, ये तीन दर्रे आपको याद रखने हैं। छपेली, छोलिया, हारुल, गढ़वाली, कजरी, ये यहाँ के प्रमुख लोक नृत्य हैं। क्लियर है ना? आगे बढ़ते हैं। अच्छा, इसकी राजधानी देहरादून और गैरसैंण दोनों होती है। यहाँ पर गैरसैंण जो है ये समर कैपिटल है, समर कैपिटल है यानी ग्रीष्मकालीन राजधानी है, और देहरादून जो है ये विंटर कैपिटल है यानी शीतकालीन राजधानी है। अगला, केंद्रीय जांच ब्यूरो ने भारत में साइबर अपराधियों पर व्यापक कार्रवाई करने के लिए कौन सा ऑपरेशन शुरू किया है? तो दोस्तों अभी सीबीआई ने, केंद्रीय जांच ब्यूरो यानी कि central bureau of investigation CBI, CBI ने अभी साइबर अपराधियों, साइबर अपराधी कौन होते हैं? जो साइबर क्राइम करते हैं। साइबर क्राइम क्या है? जो ऑनलाइन धोखाधड़ी होती है वो साइबर क्राइम के दायरे में आती है। तो साइबर अपराधियों पर नकेल कसने के लिए या कहें इन पर कार्रवाई करने के लिए अभी ऑपरेशन चक्र टू चलाया है। कौन सा? ऑपरेशन चक्र टू इन्होंने चलाया हुआ है, जिससे ये साइबर अपराधियों को पकड़ सके, साइबर क्रिमिनल्स को पकड़ सके। अब जो सीबीआई है ना, ये भारत की सबसे बड़ी जांच एजेंसी मानी जाती है और हालांकि इस पर आरोप भी लगे रहते हैं, वो अलग बात है। तो ये भी समय समय पर ऑपरेशंस चलाती है, जिस ऑपरेशंस के तहत मिशन मोड में ये एक्शन लेती है उस टाइप के अपराधियों पर। जैसे अगर मैं कुछ एग्जांपल्स की अगर बात करूं तो अभी आ, कुछ महीनों पहले ऑपरेशन गरुड़ इन्होंने चलाया था। गरुड़ इन्होंने चलाया था, ये कलर आपको नहीं दिख रहा होगा। ऑपरेशन गरुड़ इन्होंने चलाया था। ऑपरेशन गरुड़ के तहत ये क्या कर रहे थे, इन्होंने ड्रग अपराधियों को पकड़ा था, ड्रग अपराधियों को पकड़ा था, इस पर एक्शन लिया था, ठीक है, रेड मारी थी। इन्होंने ऑपरेशन त्रिशूल चलाया था। ऑपरेशन जब त्रिशूल चलाया था तो ऑपरेशन त्रिशूल के तहत ये प्रत्यार्पण करा रहे थे, ठीक है ना, जो प्रत्यार्पण कर रहे थे अपराधियों का प्रत्यार्पण, कौन से प्रत्यार्पण? भगोड़े अपराधियों का, जो होते नहीं है कि विजय माल्या बनना चाहते हैं, ठीक है, यहाँ से फरार करके भाग जाते हैं विदेश, उनको प्रत्यार्पण कराया। ऐसे तैंतीस प्रत्यार्पण एक ही साल में कराए थे सीबीआई ने। अच्छा, ये त्रिशूल और गरुड़ याद रहेगा और चक्र भी याद रहेगा, ये तीनों सीबीआई के ऑपरेशंस हैं। बाकी मैंने आपको ऐसे भी ऑपरेशंस बताए हैं जिन ऑपरेशन के तहत विदेशों में फंसे भारतीयों को बाहर भारत से भारत में लाया गया, ठीक है। वो पेज मैंने आपको एक दिया था, आपने देखा होगा, WhatsApp Channel पर भी मैंने भेजा हुआ है। अगर आप देखना चाहते हो, जो नए जुड़े हो, जाकर WhatsApp Channel ज्वाइन करना, उसमें बहुत सारे ऐसे तमाम रिवीजन वाले पेज भेज रखे हैं मैंने, आप जाकर के उसे अभी भी देख सकते हो, ठीक है ना। तो वो दूसरा ऑपरेशन है, ये दूसरा ऑपरेशन, ये अपराधियों के लिए ऑपरेशन है। तो यहाँ पर सीबीआई ने जो ये ऑपरेशन किया है, इसमें देश भर में छिहत्तर स्थानों पर एक साथ छापे मारे हैं और उसके बाद यहाँ पर सौ करोड़ रुपए तक का क्रिप्टो करेंसी घोटाला भी पकड़ा है इन्होंने, ठीक है। तो क्रिप्टो करेंसी में भी बहुत सारे मनी लॉन्ड्रिंग वगैरह, हवाला कारोबारी वगैरह ये काम करते हैं।
सीबीआई की बात करें अगर सेंट्रल ब्यूरो ऑफ इन्वेस्टिगेशन की, तो इसकी स्थापना दोस्तों 1963 को हुई थी, उन्नीस को हुई थी। इसके महानिदेशक अभी रिसेंटली प्रवीण सूद बनाए गए हैं। इनका नाम याद रखना, दो वर्ष के लिए अभी रिसेंटली बनाए गए हैं, तो ये काफी लंबे समय तक रहने वाले हैं, दो साल तक रहने वाले हैं, तो दो साल तक इनका नाम आपको याद रखना चाहिए, ठीक है। नई दिल्ली में इसका हेडक्वार्टर है, तब तक तो आप सिलेक्शन ले ही लोगे। आगे बात करते हैं, हाल ही में कहां पर सरस आजीविका मेला 2023 शुरू हुआ? तो सरस आजीविका मेला 2023 जो है यह भी हरियाणा के गुरुग्राम में शुरू किया गया है। सरस आजीविका मेला दोस्तों ये खास करके लिए फोकस्ड है जो सेल्फ हेल्पिंग ग्रुप की, यानी कि स्वयं सहायता समूह की जो महिलाएं होती है ना, उन पर इस बार का फोकस्ड है। क्यों फोकस्ड है? क्योंकि सेल्फ हेल्पिंग ग्रुप जो होता है उनको सरकारें बहुत सारे किफ़ायती दरों पर या कहें कि बिना इंटरेस्ट के भी लोन देती हैं, जिससे वो अपना छोटा छोटा मोटा कारोबार कर सकें। कैसा कारोबार? हैंडलूम का, हैंडीक्राफ्ट का, अपना जो भी कुछ बनाती हैं उन सारे प्रोडक्ट जो कुछ इस प्रकार से दिखते हैं, इन सारे प्रोडक्ट्स को इस मेले में ये सेल कर सकें, इसके लिए ये मेला आयोजित हो रहा है। और इसमें बताया जा रहा है कि देश भर से 800 से ज्यादा स्वयं सहायता समूह की महिलाएं शामिल हो रही हैं। इसमें सरकार का भी योगदान है, सरकार भी इसको प्रमोट कर रही है। और ये सरस आजीविका मेला एक राष्ट्रीय स्तर का, नेशनल लेवल का मेला होने वाला है। कब तक चलेगा? ये 26 अक्टूबर से शुरू हुआ है और 11 नवंबर तक चलने वाला है, लगभग 17 दिन के आसपास में चलेगा। तो लेजर वैली ग्राउंड गुरुग्राम हरियाणा में यहाँ पर होगा। इसमें बहुत सारे नए नए तरीके के हैंडीक्राफ्ट, हैंडलूम भी देखने को मिलेंगे, बहुत सारी क्रिएटिविटी भी देखने को मिलेगी। चलिए आगे बात करते हैं हरियाणा की। हरियाणा अगर आप देखोगे तो इसकी राजधानी तो होती है चंडीगढ़। हरियाणा यहाँ पर आपको दिख जाएगा। हरियाणा अपना बॉर्डर उत्तर प्रदेश से, उत्तराखंड से, हिमाचल प्रदेश, पंजाब और इधर राजस्थान से शेयर करता है, बीच में दिल्ली से भी लगाता है। हरियाणा की राजधानी चंडीगढ़ है। मनोहर लाल खट्टर बीजेपी पार्टी से यहाँ के सीएम है, गवर्नर है बंडारू दत्तात्रेय। यहाँ पर झीलों की अगर बात करें तो बड़खल झील, सूरजकुंड, सूरजकुंड इंपॉर्टेंट है, सूरजकुंड का मेला भी लगता है। इसके अलावा ब्रह्म सरोवर, दमदमा झील, सोहना झील, बसई वेटलैंड है। सुल्तानपुर नेशनल पार्क, ये कई बार एग्जाम में पूछा गया है, सुल्तानपुर और कलेसर दोनों पूछा जाता है, इसको दोनों को आप याद रखोगे। सिमलवारा राष्ट्रीय उद्यान है, सांग, फाग, खोरिया, डफ ये प्रमुख लोक नृत्य हैं। 22 जिले हैं, 90 सीटें हैं यहाँ पर विधानसभा में, और लोकसभा में यहाँ से 10 और राज्यसभा में यहाँ से 5 सीट जाती है। क्लियर? आगे बढ़ते हैं। बीसीसीआई ने भारतीय महिला क्रिकेट टीम का नया मुख्य कोच किसे नियुक्त किया? Very very most important question, ये पूछा जा सकता है आपसे। BCCI board of control for cricket in India, तो इसने अभी हाल ही में भारतीय महिला जो क्रिकेट टीम है उसके लिए मुख्य कोच, चीफ कोच बनाया है दोस्तों अमोल मजूमदार को। अमोल मजूमदार आपको यहाँ पर दिख रहे हैं। नेशनल टीम में आपको नहीं दिखे होंगे क्योंकि ये लिस्ट ए और फर्स्ट क्लास श्रेणी तक ही ये खेले। हालांकि रणजी वगैरह में इनका काफी अच्छा नाम था। मुंबई की टीम से ये कई रणजी ट्रॉफी का खिताब भी जीत चुके हैं मुंबई की टीम में, ठीक है। और ये अब नए मुख्य कोच होंगे।
ऋषिकेश कानिटकर ये अस्थायी अभी तक कोच के रूप में काम कर रहे थे, इनकी जगह पर अब आएंगे अमोल मजूमदार। ये बीसीसीआई के द्वारा भारतीय महिला क्रिकेट टीम के कोच हैं। ठीक है, अब देखो ये तो भारतीय महिला क्रिकेट टीम के कोच हो गए, कुछ और कोच का नाम आपके लिए लाया गया है, बिल्कुल एक्सक्लूसिव है। ठीक है, दो चार दिनों में आपको ये पेज तैरता हुआ नजर आ जाएगा टेलीग्राम पर वगैरह पर। खूब लोग खूब एकदम दम लगा करके चोरी कर रहे हैं, खूब शेयर कर रहे हैं, अच्छी बात है, करो भैया, हमारा भी प्रमोशन लेकिन कर दिया करो। ये वाटर मार्क जो है इस पर अपना लेबल ना लगाया करो, लगा रहने दिया करो ऐसे, तो हमें कोई दिक्कत नहीं होगी। आप शेयर करो, अच्छी चीज़ है कि आप शेयर करोगे। मैं रिसर्च करता हूँ, हम लोग यहाँ पर बैठ करके लिखते हैं ढूंढ ढूंढ कर चीज़ें, आप शेयर करते हो, कोई दिक्कत नहीं है, लेकिन कम से कम ये लोगो तो ना मिटाया करो, ये चीज़ें तो ना मिटाया करो, है ना, ये नाम तो रहने दिया करो मेरा। चलो, और या तो फिर खुद टाइप करके अपना नया पेज बना करके टाइप करके अपना कर लिया करो, कंटेंट ही देख लिया करो, सब चीज़ एक जगह मिल रहा है, लेकिन अपना टाइप करके खुद दिया करो, तब भी कोई दिक्कत नहीं होगी। आप लोग पेज भी मेरा लेते हो और लोगो भी मेरा मिटा देते हो। चलो, फिलहाल भारतीय महिला क्रिकेट टीम के कोच हैं अमोल मजूमदार, भारतीय पुरुष क्रिकेट टीम के मुख्य कोच हैं राहुल द्रविड़, यहाँ मुख्य कोच की बात की जा रही है। भारतीय पुरुष हॉकी टीम के हैं क्रेग फुल्टन और भारतीय महिला हॉकी टीम के हैं जेनेके स्कॉपमैन। ठीक है, ये हॉकी टीम की बात हो रही है, महिला और पुरुष की। फुटबॉल टीम की अगर बात करें तो इगोर स्टीमैक, इनका नाम पूछा जाएगा आपसे, ये भारतीय पुरुष फुटबॉल टीम के कोच हैं। थॉमस डंडरबाई ये महिला टीम के कोच हैं। अच्छा, हॉकी और फुटबॉल में आप याद रखेंगे, अगर नाम देखो दिमाग में एक बार बना रहेगा ना तो ऑप्शन देख करके भी आप गेस कर सकते हो कि हाँ नाम सुना सुना लग रहा है, आप लगा सकते हो। इसीलिए देखना जरूरी है, कोई जरूरी नहीं है एक ही बार में याद हो जाए, लेकिन दो चार बार मैं आपका रिवीजन करवाऊंगा, याद हो जाएगा, परेशान मत होना। भारत सरकार ने किस देश के लोगों के लिए आंशिक वीजा सुविधा शुरू किया? तो भारत सरकार ने दोस्तों कनाडा के लिए अभी कनाडा में कुछ केसेस में, कुछ कंडीशंस में वीजा मुहैया कराना शुरू कर दिया, मतलब बहाल कर दिया है वीजा सेवाएं। आपको पता होगा पिछले दिनों कनाडा से अपने रिलेशन बहुत ज्यादा खराब हुए, डिप्लोमेटिक रिलेशन काफी ज्यादा अ, मतलब ऐतिहासिक स्तर पर कनाडा के साथ अपने खराब हो गए थे। उसी बीच क्या हुआ था कि यहाँ के राजदूत भगाए जाने लगे कनाडा के, और वहां से वहां की एम्बेसी से अपने राजदूत भेज दिए गए, वीजा सेवाएं रद्द कर दी गई, कोई आ नहीं पा रहा था, कोई जा नहीं पा रहा था। तो ऐसे में अभी जाकर के थोड़ा बहुत बातचीत करने के बाद इन्होंने कहा कुछ कंडीशन में, भारत ने कहा कि कुछ कंडीशन में वीजा सेवाएं बहाल कर रहे हैं, वो भी बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट परमिशन के साथ, बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्ट चेकिंग के साथ। तो केवल चार कैटेगरी में अभी शुरू मिल, मिल पाएगा, entry visa, medical visa, business visa और कॉन्फ्रेंस वीजा, मतलब टूरिस्ट वीजा नहीं है, घूमने फिरने अभी नहीं जा सकते हो। तो ये सब चीज़ें हैं। अच्छा, अभी इसी से रिलेटेड एक क्वेश्चन मैंने आपको बात बात किया था कल या परसों में कि श्रीलंका जो है, अभी कल ही बात किया था, श्रीलंका ने सात देशों में सात देशों के नागरिकों के लिए वीजा फ्री एक्सेस दे दिया है, यानी कि उनके देश में बिना वीजा के जा सकते हैं। वो टूरिस्ट वीजा के लिए था, मतलब टूरिज्म को बढ़ावा देने के पर्पज से था। यहाँ पर जरूरी चीजें देखते हुए जिनको बहुत ज्यादा जरूरत है वो लोग आ जा सकते हैं, इसलिए ये किया गया है। अभी अभी पूरी तरीके से रिश्ते सुधार, रिश्तों में सुधार नहीं आया है। कनाडा की बात करें तो राजधानी इसकी ओटावा है, प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो, मुद्रा इसकी कनाडाई डॉलर होती है। अमेरिका जो आप देखते हो ना मैप में, उसके जस्ट ऊपर है कनाडा, ठीक है ना। अभी यहाँ पर मैप नहीं लगाया गया है, नहीं तो मैं दिखा देता। आगे एनसीईआरटी ने अपनी आने वाली किताबों में इंडिया की जगह कौन सा शब्द उपयोग करने का फैसला किया? ये कल से भूचाल मचाया हुआ है, पूरा मीडिया में, टीवी में आपको चारों तरफ यही दिखेगा। एनसीईआरटी ने अपने आने वाली किताबों में ना इंडिया की जगह पर भारत शब्द यूज करने की बात कही है। अभी सिर्फ सुगबुगाहट निकली है, अभी ऑफिशियल तरीके से एनसीईआरटी की तरफ से जवाब नहीं आया है। यहाँ पर बात अभी ये आई है कि एनसीईआरटी का एक वरिष्ठ पैनल है जो बैठाया गया था, उस वरिष्ठ पैनल ने, उस कमेटी ने सुझाव दिया है कुछ परिवर्तन का, और सिर्फ एक ही परिवर्तन नहीं है, अभी मैं बता रहा हूं आपको कौन-कौन से परिवर्तन को सुझाव दिया गया है। ध्यान रहे अगेन, जो ये डिटेल्स आती हैं, जो ये न्यूज आता है, मैं उसको आपके सामने डिलीवर करता हूं, है ना। इसमें कोई ऐसा नहीं है कि मेरा मत है या फिर मेरी कोई राय है या मेरा कोई ओपिनियन है, ऐसा कुछ नहीं। यहाँ पर जो भी न्यूज आती है वो मैं न्यूज आपके सामने रखता हूँ, जो भी डिटेल्स रहती है आर्टिकल्स वगैरह में। तो अगेन यहाँ पर देखिए क्या-क्या सुझाव दिए गए हैं इस कमेटी के द्वारा, ये आपको देखना है। यहाँ पर पुस्तकों में इंडिया की जगह भारत लिखने की बात कही गई है। फिर से सुनिए, बात अभी कही जा रही है, अभी चेंज नहीं हुआ है और अभी ये, लेकिन हाँ ये हाई लेवल कमेटी की बात है तो फिर इसको गौर भी किया जा सकता है। जो प्राचीन इतिहास है उसकी जगह पर शास्त्रीय इतिहास के रूप में उसको बदलने का प्रयास किया जाएगा, मतलब भारत को ज्यादा फोकस रखा जाएगा। पाठ्य पुस्तकों में हिंदू जीत पर ज्यादा जोर दिया जाएगा, मतलब कि जो मुगल शासक जो जो जीते थे वो सभी युद्ध अभी तक हुआ करते थे, उनकी जगह पर जो हिंदू शासक हुआ करते थे उनकी जीत, उनके बारे में ज्यादा पाठ्य पुस्तकों में वो रहेगा, तो वो ज्यादा जोर दिया जाएगा। भारतीय ज्ञान प्रणाली यानी इंडियन नॉलेज सिस्टम को शामिल करने का प्रस्ताव है, मतलब भारतीय ज्ञान प्रणाली, भारत की जो शल्य चिकित्सा, चरक संहिता, जो बहुत सारे प्राचीन वेद पुराण में बहुत सारी चीजें ऐसी हैं जो आज भी लोग यूज कर रहे हैं, लेकिन वेस्टर्न थ्योरीज के, वेस्टर्न के अनुसार बताए गए चीजों के अनुसार लोग यूज कर रहे हैं। तो इसमें ये सब चीजें शामिल किया जाएगा जिससे प्राचीन भारत के जो भी संस्कृत है, जो भी ज्ञान है, उनको इंक्लूड किया जा सके। तो ये कुछ सुझाव दिए गए हैं, ठीक है, इस कमेटी के द्वारा। फिलहाल एनसीईआरटी के बारे में बात करें तो ये है National Council of Educational Research and Training, यानी कि राष्ट्रीय शैक्षणिक अनुसंधान एवं प्रशिक्षण परिषद। इसकी स्थापना 1961 में हुई थी, नई दिल्ली में हेडक्वार्टर है। डॉक्टर दिनेश प्रसाद सकलानी जी इसके वर्तमान में निदेशक हैं, यानी डायरेक्टर हैं। क्लियर है ना? चलिए आगे।
यहाँ पर हमारे कुछ कोर्सेज भी हैं, अगर आप हमसे GS पढ़ना चाहते हो या फिर हमारे कोर्सेज से में आप एनरोल करना चाहते हो, हमारे थ्रू सारी क्लासेस ली जा रही हैं, तो आप इसमें एनरोल कर सकते हो। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा mjt ऐप पर, mjt ऐप पर ही जाकर आप डिटेल में प्राप्त कर पाओगे। ज़्यादा जानकारी के लिए mjt ऐप पर विजिट कीजिए, जगह जगह आपको व्हाट्सएप का आइकॉन दिखेगा, उस पर टच कीजिए, आप सीधे पहुंचोगे हमारे व्हाट्सएप पर और कोई भी कोर्स के बारे में आप जानकारी चाहते हो तो पूछ सकते हो। वैसे यहाँ पर भी प्रॉपर तरीके से हर कोर्स के बारे में डिटेल्स दी गई है। नहीं समझ में आए जहां पर आप तुरंत वहां पर व्हाट्सएप पर पूछ सकते हो। mjt ऐप जो है गूगल प्ले स्टोर पर भी मिल जाएगा, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहां से भी आप जाकर के पहुंच सकते हो। हाल ही में अमेरिकी प्रतिनिधि सभा का नया अध्यक्ष किसे चुना गया? तो अमेरिकी प्रतिनिधि सभा का नया अध्यक्ष चुना गया है दोस्तों अभी हाल ही में माइक जॉनसन को। माइक जॉनसन आपको यहाँ पर दिख रहे हैं, ये है माइक जॉनसन। इससे पहले मैं कुछ आगे बताऊं, आप ये समझ लीजिए कि प्रतिनिधि सभा है क्या अमेरिका की। अमेरिका की प्रतिनिधि सभा मतलब कि house of representative. House of representative उसकी संसद का ही एक हाउस है, ठीक है। देखो जैसे अमेरिका की एक संसद है, अमेरिका की संसद का नाम होता है कांग्रेस, ठीक है ना। देखो समझो इस चीज को, आप कंफ्यूज मत होना, भारत से मैं कंपेयर करके भी बताऊंगा। अमेरिका की जो संसद का नाम है ना वो है कांग्रेस, वहां पर पार्टी नहीं है कांग्रेस, उसकी संसद का नाम है। इस संसद के दो हाउस हैं, एक है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव, एक है हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव रिप्रेजेंटेटिव और एक है दोस्तों सीनेट। तो जो सीनेट है ना ये अपर अपर हाउस है, अपर हाउस है, और हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव जो है ये लोअर हाउस है, है ना। अब इंडिया से कंपेयर करो, इंडिया में भारत तो हम लोग जो संसद है उसको संसद कहते हैं, मान लो पार्लियामेंट कहते हैं। इसके भी दो अंग हैं, एक तो है दोस्तों राज्यसभा, राज्यसभा और एक है लोकसभा। लोकसभा जो राज्यसभा है ये अपना है अपर हाउस, और लोकसभा जो है ये है लोअर हाउस, ठीक है ना, लोअर हाउस है। तो राज्यसभा में चयन की प्रक्रिया अलग होती है, लोकसभा में अलग होती है, लेकिन ज्यादा पावरफुल की अगर बात की जाए तो ज्यादा पावरफुल हम लोग लोकसभा को मानते हैं ना। क्यों? क्योंकि यहाँ पर आम जनता द्वारा चुन करके लोग जाते हैं। ऐसे ही ज्यादा पावरफुल हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव होना चाहिए, मतलब कि अगर आम जनता के वोट के हिसाब से देखा जाए, वैसे तो ज्यादा पावरफुल हाउस यही होता है, ठीक है, थ्योरेटिकली भी, क्योंकि राज्यसभा ये उच्च सदन है, अपर हाउस इसीलिए नाम रखा गया है, सीनेट भी उच्च सदन है, अपर हाउस इसीलिए नाम रखा गया है, लेकिन आम जनता द्वारा चुन करके इसी में लोअर हाउस में लोग जाते हैं। तो यही हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के जो अध्यक्ष हैं वो नियुक्त किए गए हैं ये जॉनसन साहब। जैसे अपने यहाँ ओम बिरला जी हैं, है ना, यहाँ पर तो अपने यहाँ के बाय डिफॉल्ट उपराष्ट्रपति होते हैं, तो इसी के अध्यक्ष यानी हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के अध्यक्ष हैं। तो अगर पूछा जाए इसकी संसद का नाम तो आप कांग्रेस बताएंगे और उसके दो वो बताएंगे। ये लुसियाना प्रांत के चार बार से रिपब्लिकन कांग्रेसी हैं। अब देखो वहां पर ना दो पार्टियां चलती हैं, एक रिपब्लिकन प्रमुख रूप से और दूसरी डेमोक्रेटिक। डेमोक्रेटिक के हैं दादाजी ये जो बाइडन, और रिपब्लिकन पार्टी से हैं डोनाल्ड ट्रंप। अब ये रिपब्लिकन कांग्रेसी हैं, मतलब रिपब्लिकन संसद हैं, तो इसका मतलब है कि ये जो है ये स्पीकर होंगे, रिपब्लिकन पार्टी से होंगे, ठीक है। यानी कि अभी से ही यहाँ पर लक्षण दिखने शुरू हो गए, दद्दा जी जाएंगे, चचा जी फिर से आएंगे। जिनको समझ में आया कमेंट करके बताइएगा। तो बाकी चीजें आपको समझ में आ गया होगा। देखो ये बहुत बड़ा पद होता है, अमेरिका के राष्ट्रपति के बाद उपराष्ट्रपति, उपराष्ट्रपति के बाद तीसरा जो सबसे बड़ा पोस्ट होता है अमेरिका में वो इसी का होता है, ठीक है। और अमेरिका की जो संसद है ये दुनिया की सबसे पावरफुल संसद मानी जाती है, ठीक है। अमेरिका अपने आप को सबसे बड़ा वो भी कहता है। तो ये सब चीजें हैं, बाकी अब आपको सब समझ में आ गया है। आगे बढ़ते हैं। चर्चित पुस्तक रिवोल्यूशनाइजिंग बिजनेस ऑपरेशन, इसको लिखा किसने है? इस पुस्तक को अभी हाल ही में टोनी सल्दान्हा और फिलिपो पेरिसिनी ने पेसेरिनी ने लिखा है। उपरोक्त दोनों ऑप्शन आपका करेक्ट होगा। ये बहुत ही फेमस पुस्तक है जो अभी आई हुई है, रिवोल्यूशनाइजिंग बिजनेस ऑपरेशन। नाम से ही स्पष्ट है ये बिजनेस ऑपरेशन में कैसे क्रांतिकारी परिवर्तन लाए जा सकते हैं, इसको लेकर के लिखी गई है और इन दो लेखकों ने, महानुभावों ने लिखा हुआ है। इस पुस्तक का पूरा नाम है revolutionising business operations, how to build dynamic processes for enduring competitive advantage. ये पुस्तक का नाम है। पिछले दिनों में जो पुस्तक आई थी उनको देखो। रिवर्स स्विंग पुस्तक अभी अशोक टंडन की आई थी। द ऑटोबायोग्राफी ऑफ गॉड जो है ये लीना कुमार ने लिखा है। सबका साथ सबका विकास सबका विश्वास पीएम मोदी के भाषणों पर पुस्तक अभी लॉन्च हुई। पिच साइड ये पुस्तक अमृत माथुर ने लिखा। और heritage trees of Goa when parallel lines meet and एंते प्रिया कविता काल, ये पुस्तक गोवा के गवर्नर पी एस श्रीधरन पिल्लई ने लिखी। ड्रंक ऑन लव विपुल रिखी की पुस्तक थी और कुछ अधूरे शब्द आशुतोष आशुतोष अग्निहोत्री की पुस्तक थी। How prime minister decide Neerja Neerja Chaudhary की पुस्तक आई थी। ये पिछले दिनों में आई कुछ पुस्तकें हैं। आगे, हाल ही में किस खिलाड़ी ने वनडे वर्ल्ड कप 2023 में 40 गेंदों में शतक लगा करके इतिहास बनाया, रिकॉर्ड दर्ज किया? तो वनडे वर्ल्ड कप में 40 गेंदों में अभी तक शतक किसी ने नहीं लगाया था, लेकिन ऑस्ट्रेलिया के हैं एक ग्लेन मैक्सवेल। ग्लेन मैक्सवेल साहब ने मात्र 40 गेंदों में 100 रन ठोक डाले। टोटल 106 बनाए थे, लेकिन 40 गेंदों में शतक लगा करके वर्ल्ड कप इतिहास का एक नया रिकॉर्ड सेट कर दिया है। इस बार कई सारे रिकॉर्ड बन रहे हैं, अभी हम लोग नजर डालेंगे कुछ रिकॉर्ड्स पर। तो फिलहाल अभी 25 अक्टूबर को ये मैच हुआ था दिल्ली के अरुण जेटली स्टेडियम में। ध्यान रहे, अरुण जेटली स्टेडियम जो फिरोज शाह कोटला के नाम से कभी जाना जाता था ना, अब अरुण जेटली स्टेडियम है। तो आपसे क्वेश्चन बन सकता है कि फिरोज शाह कोटला स्टेडियम का नाम बदल करके किसके नाम पर रखा गया है। ऑस्ट्रेलिया और नीदरलैंड का मैच था और नीदरलैंड के खिलाफ ऑस्ट्रेलिया के बल्लेबाज बल्लेबाज क्या ये ऑलराउंडर है, इन्होंने ये रिकॉर्ड बनाया है। इससे पहले ये रिकॉर्ड साउथ अफ्रीका के बल्लेबाज एडन मार्करम के नाम था, उनचास गेंदों में इन्होंने शतक लगाया था। ठीक है, तो ये बन गया है। अब कुछ और रिकॉर्ड जो भी इसी वर्ल्ड कप में बना, जैसे सात शतक लगाने का रिकॉर्ड बना, सात शतक वर्ल्ड कप में पूरा किया रोहित शर्मा ने, रोहित शर्मा ने। और रोहित शर्मा ने ही सबसे ज्यादा छक्के लगाने का रिकॉर्ड, सर्वाधिक छक्के लगाने का रिकॉर्ड बनाया। इसके अलावा शुभमन गिल ने अपने 2000 फास्टेस्ट 2000 रन ओडीआई में कंप्लीट किए, है ना। इसके अलावा दोस्तों ये भी बना है अभी सबसे तेज शतक। ये सब कुछ रिकॉर्ड हैं जिनको आप याद रखोगे। हाल ही में जम्मू कश्मीर का भारतीय संघ में छिहत्तरवां विलय दिवस कब मनाया गया? तो जम्मू कश्मीर का छिहत्तरवां विलय दिवस, भारत में छिहत्तरवां विलय दिवस ये अभी 26 अक्टूबर को मनाया गया। दोस्तों जम्मू कश्मीर जब भारतीय संघ में विलय के प्रस्ताव पर मंजूरी दिया था, यानी कि इस पर साइन किया था, हस्ताक्षर किया था, तब का ये स्मृति दिवस है। छिहत्तर साल हो चुके हैं, ठीक है ना। ये कौन से छिहत्तर हैं? ये वो छिहत्तर हैं जब जम्मू कश्मीर भारत में विलय होने के लिए वो किया था, जब 370 वगैरह नहीं था। ये इसकी अलग स्टोरी है, कभी समय मिला, मौका मिला तो मैं जरूर इस पर वीडियो बनाना चाहूंगा, इस पर रिसर्च मैं भी करूंगा, मुझे भी जानना है इसके बारे में पूरा अच्छे से जानकारी। होता क्या है, जब भी मैं आपके लिए वीडियो बनाने की कोशिश करता हूँ ना, तो उस पर पहले मैं खूब अच्छे से रिसर्च करता हूँ, तो मुझे भी बहुत सारी चीज़ें जानकारी को जानने को मिलती है। इसीलिए जब भी मुझे भी कुछ चीज़ें जाननी होती है ना, तो मैं भी उस पर वीडियो बनाने की सोच लेता हूँ, और जिससे हमें भी जानकारी मिल जाए और आप लोग को भी वो दे सकूँ। तो फिलहाल ये सब चीज़ें हैं। तो फिलहाल उस टाइम पर ना उन्नीस सौ सैंतालीस में महाराजा थे, तत्कालीन महाराजा थे जम्मू कश्मीर के हरि सिंह। तो जो हरि सिंह थे उन्होंने विलय करने के लिए मंजूरी दे दी, विलय पर यहाँ पर हस्ताक्षर भी कर दिए। फिर पता नहीं क्या हुआ, उठापटक बहुत सारा इधर उधर की चीजें हुई, पता लगा धारा 370 आ गया। और जब ये 370 आया उसके बाद से तो आप देख ही रहे हो बहुत सारी चीजें हुई, उसको एक विशेष राज्य का दर्जा मिल गया। लेकिन आकर के 5 अगस्त 2019 में 370 और 35 ए को निरस्त किया गया और इसके बाद से फिर इसको यूनियन टेरिटरी आगे चलकर कर दिया गया। तो जब तब से ये अभी तो यूनियन टेरिटरी है, लेकिन ये दिवस जो है 2020 से मनाया जाना शुरू हुआ, विलय दिवस के रूप में मनाया जाएगा। ठीक है, कौन सा? 26 अक्टूबर का दिन। तो ये चीजें हैं, बाकी जब इस पर डिटेल में वीडियो बनेगी तो आपको बताऊंगा ही। फिलहाल ये तो थे टॉप 10 Current Affairs के क्वेश्चन आज के दिन से। I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी, समझ में आई होगी। अगर वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा, हमारा WhatsApp Channel भी ज्वाइन कीजिए। इस WhatsApp Channel पर आपको बहुत सारे कंटेंट मिल जाएंगे, बहुत सारे रिवीजन पॉइंट्स या बीच-बीच में जो भी जानकारियां होती है वो मैं शेयर करता रहता हूं। और डेली का डेली ये वन लाइनर जो है इस पर केवल और केवल WhatsApp Channel पर दिया जाता है, तो आप WhatsApp Channel से जरूर जुड़िए। हमारे टेलीग्राम ग्रुप पर जुड़िए, टेलीग्राम पर भी बहुत सारी पीडीएफ भेजी गई हैं, आप जाकर पीडीएफ सेक्शन में, डॉक्यूमेंट सेक्शन में जाकर के डाउनलोड कर लेना, बहुत सारी पीडीएफ हैं। चलिए, कल मैंने जो क्वेश्चन पूछा था कौन सा था वो, से, सेवंथ फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव की थीम क्या रखी गई थी? The new compass. संयुक्त राष्ट्र में शामिल होने वाला एक सौ तिरानवेवां देश साउथ सूडान है। आज आपको क्या बताना है, भारत किस वर्ष पोलियो मुक्त देश बना? ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है, इंपॉर्टेंट है।
हाल ही में edtech startup Henry Harvin education के लिए ब्रांड एम्बेसडर किसे नियुक्त किया गया? मैंने बताया था ना कि आपसे क्वेश्चन ऑफ द डे में ये इंक्लूड करा लिया जाएगा जो बीच में पूछा गया है। तो बताइएगा आप इसका आंसर दोनों का, जो भी पता हो, डिटेल अगर पता है तो डिटेल भी लिख सकते हो आप। थैंक यू सो मच यहाँ तक क्लास देखने के लिए। मिलेंगे अगली क्लास में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।